indore में आज से पाँच दिवसीय ऑस्ट्रेलिया और भारत के बीच क्रिकेट टेस्ट मैच की शुरुआत हो चुकी है। इसी के साथ मैच की टिकटों की ब्लैकमेलिंग से लेकर डुप्लीकेट टिकट की घटनाओं को रोकने के लिए क्राइम ब्रांच के जवान सादी वर्दी में तैनात रहे, तो वहीं टिकटों की ब्लैकमेलिंग पर भी बारीकी से नजर रखी जा रही है। दरअसल indore में क्रिकेट मैच के साथ ही मैच के टिकट की ब्लैकमेलिंग और टिकट बाजार में बिकना शुरू हो जाती है। इसी के तहत भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में हो रहे टेस्ट सीरीज के मैच के दौरान किसी भी तरह की ब्लैकमेलिंग और डुप्लीकेट टिकट बाजार में न आए, इसके लिए indore क्राइम ब्रांच द्वारा बारीकी से निगरानी की जा रही है। पूरे मामले को लेकर Indore additional police commissioner Rajesh Hingankar ने बताया कि जहां एक और सीसीटीवी कैमरे और तमाम सुरक्षा उपकरण से चप्पे चप्पे पर निगरानी रखी जा रही है, तो टिकट की ब्लैकमेलिंग को लेकर भी पुलिसकर्मी और क्राइम ब्रांच द्वारा जांच की जा रही है। किसी भी तरह के डुप्लीकेट टिकट बाजार में न आए, इसको लेकर सादी वर्दी में क्राइम ब्रांच के पुलिसकर्मी नजर रखे हुए हैं। वहीं किसी तरह की यदि कोई शिकायत के साथ ही ऑनलाइन टिकट बेचने वाले लोगों पर भी निगरानी होगी।
हाँ, इसमें डुप्लीकेट टिकट बनाकर हूबहू टिकट का जो है वो मार्केट में आ जाती है। उसमें क्राइम ब्रांच को अलर्ट किया गया है। हर मैच में पकड़े गए हैं ऐसे लोग और इसमें जो है वो उसके आधार पर इसको तत्काल पकड़ा जाएगा। जो भी शिकायत आएगी या कहीं पर भी कोई ऐसी सूचना आती है, तत्काल एक्शन होगा।